हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope काफ़ी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। Exam booster show episode number 19। यहाँ पर आप ये देख पा रहे होंगे कि दिन प्रतिदिन आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा एपिसोड, क्योंकि आप यहाँ पर बहुत फैक्चुअल डेटा पढ़ रहे होंगे और ये फैक्चुअल डेटा आपके एग्जाम में एज it is उठकर आ जाएगा। जैसे लास्ट में आपने देखा होगा एडमिक्सचर के बारे में बताया हूँ, शायद आप पहली बार पढ़ रहे होंगे, मुझे पूरा विश्वास है। तो यहाँ पर बहुत ऐसी चीज़ें होंगी जो आप पहली बार पढ़ रहे होंगे। मेरे भाई आज मैं आप लोगों के लिए ना बहुत इंपॉर्टेंट डेटा ले, लेकर आया हूँ। हाँ, एक बात याद रखिएगा, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि सेशन को एक बार लाइक ज़रूर कर दिया करिए, वीडियो को पूरा स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक आपको देखना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है नए हैं तो, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। इसके बाद क्या करना है, सेशन को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर आपके लिए अच्छा आपको लगे तो, अदरवाइज कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है मेरे भाई। यहाँ पर और ये एक ऐसी टेबल है ना मेरे भाई, यहाँ से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन तो आना फिक्स है। सर यहाँ पर क्या प्लेन कंक्रीट और इधर क्या होगा रेनफोर्स्ड कंक्रीट, दो तरीके की। प्लेन कंक्रीट में क्या होता है, रेनफोर्समेंट नहीं डाली जाती इसलिए प्लेन बोल दी गई, और रेनफोर्समेंट कंक्रीट में क्यों बोला गया, क्योंकि रेनफोर्समेंट डाली जाती है। ओके, चलिए आगे बात करता हूं मैं। यहाँ पर अगर बात किया जाए प्लेन में क्या क्या देखना है आपको, minimum cement content KG per metre cube, इसकी यूनिट क्या होगी, केजी पर मीटर क्यूब। ओके, वैसे maximum free water cement ratio, maximum free water cement ratio कितना होगा, मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट, और इस सेम कॉन्सेप्ट यहां पर भी लगेगा, सेम यहां पर भी लगेगा। एक एक पॉइंट पे बात करता हूं और आपको क्या क्या पढ़ना है आपके एग्जाम में, यहां से क्वेश्चन तो बनता बनता है। सबसे पहले सीवियर कंडीशन देख लेते हैं या exposure condition, mild, moderate, severe, very severe और एक्सट्रीम। तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइएगा कि आप कौन से एक्सपोजर कंडीशन में रहते हैं, आप कौन से एक्सपोजर कंडीशन में आपका घर बना हुआ है, कमेंट सेक्शन बताइएगा। Mild, moderate, severe, very severe और एक्सट्रीम। यहाँ पर मिनिमम सीमेंट कंटेंट देखा जाए कि एक मीटर क्यूब में, पहले मैं प्लेन की बात कर लेता हूँ, 220, 240, 250, 260, 280। ये कैसे आपको एक जनरली अगर याद कराऊं तो प्लस ट्वेंटी ट्वेंटी ऐड करते जाइए, प्लस ट्वेंटी ऐड कर दीजिए, फिर ट्वेंटी ऐड कर दीजिए उसमें, फिर लास्ट में ट्वेंटी। तो या तो आप इस तरीके से भी इसको पढ़ सकते हैं कि 220 है, 220 प्लस 240 प्लस इसका हाफ प्लस इसका हाफ फिर प्लस ट्वेंटी, इस तरीके से भी आप पढ़ सकते हैं। ऊपर नीचे 20 20, बीच में 10 10। आपको याद करना है, किसी भी तरीके याद करिए, वो आपका मेथड हो सकता है, आप, आप, आपका अपना मेथड हो सकता है। 220, 240, 250, 260, 280। वैसे ही मैक्सिमम क्या, ये ये मिनिमम होगा, याद रखिएगा मिनिमम मतलब इससे ज़्यादा ही होना चाहिए। एक मीटर क्यूब में सीमेंट कितने केजी होना चाहिए, 220, मतलब चार बोरी 20 किलो एक मीटर क्यूब में अगर आपको कंस्ट्रक्शन करना प्लेन में। Maximum free water cement ratio कितना होगा, पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स, Point five zero, point four five, point four zero. ये आपको पढ़ना पड़ेगा दो से चार बार। अब भाई एग्जैक्टली यही पूछा जाता है, ये तो याद हो जाता है सबको, ये तो याद हो जाता है। माइल्ड के लिए कुछ बताया नहीं गया, पंद्रह बीस पच्चीस, पंद्रह बीस बीस और आपका पच्चीस, पंद्रह बीस बीस और पच्चीस आपका पच्चीस, यहाँ तक, ठीक ना। ये तो आपको याद ही हो जाएगा। वैसे ही रेनफोर्स्ड कंक्रीट की अगर बात किया जाए, देखिए यहाँ पर क्या सीमेंट का कंटेंट बढ़ गया भाई, अस्सी किलो ज़्यादा सीमेंट बढ़ गया, मतलब डेढ़ बोरी ज़्यादा। जब एक मीटर क्यूब में कितनी सीमेंट होगी, तीन सौ, तीन सौ। फिर यहाँ पर आप बीस बीस ऐड कर दीजिए, यहाँ पर क्या ऐड कर दीजिए, बीस बीस, अब याद हो गया होगा, तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ बीस, तीन सौ चालीस, तीन सौ साठ, यहाँ दो सौ बीस, दो सौ चालीस, दो सौ पचास, दो सौ साठ, दो सौ अस्सी, दोनों याद हो गए ना, दोनों याद हो गए ना। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर वाटर सीमेंट रेशियो थोड़ा सा ज़्यादा होता है और इससे कम ये होता है पचपन, पचास, पैंतालीस, पैंतालीस, चालीस। भाई थोड़ा सा नहीं, बहुत टफ है ये याद करना, लेकिन याद करना पड़ेगा। चलो याद हो जाएगा, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, कोई रिपीटेशन नहीं है यहाँ पर। बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, ये याद हो गया होगा आपको, मुझे पूरा पता है, आपने ये याद कर लिया होगा, आपने ये याद कर लिया होगा आपने, हाँ याद रखिएगा, एग्जामिनर एक दो बार ऐसे मज़ा ले लिया है, माइल्ड का पूछ लिया है, माइल्ड का आपका मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट कितना होगा, माइल्ड का मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट कितना होगा, एग्जामिनर इस तरीके क्वेश्चन पूछ लिया था। पंद्रह, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, नीचे नन ऑफ these एक ऑप्शन में कर दिया था, बच्चों ने गलत कर दिया था, बच्चों को लगा यार मिनिमम पंद्रह तो होगा ही ना यार, फिफ्टीन टिक मार के आगे बढ़ गए थे। कुछ बच्चे तो ट्वेंटी मान मान के इसको आगे बढ़ गए थे। तो सब कुछ नहीं मानना मेरे भाई, याद रखिएगा। तो आपका ये तैयार हो गया होगा, एक बार बता दूं, आपका ये तैयार हो गया होगा, ये दो तैयार हो गए होंगे। और आपको ये भी पता होगा कि मिनिमम सीमेंट कंटेंट भी आपको तैयार ही करा दिया हूँ। कैसे, तीन सौ, तीन सौ, इसके लिए अगर देखा जाए तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ बीस, तीन सौ चालीस, तीन सौ साठ, इसके लिए क्या होगा दो सौ बीस, दो सौ चालीस, दो सौ पचास, दो सौ साठ, दो सौ अस्सी, ये दोनों याद हो गए। ये वाटर सीमेंट रेशियो भी आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है भाई, एज it is पूछा जाता है, याद रखिएगा, एज it is पूछा जाता है। तो आप ये याद कर लीजिएगा किसी भी तरीके से। आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, जहां न्यूक्लियर पावर बनता, न्यूक्लियर पावर होता है या न्यूक्लियर स्टीम अगर करवाया, सॉरी मैंने तो आंसर बता दिया, जहां न्यूक्लियर पावर तैयार किया जाता है वहां पर जो एक्सपोजर कंडीशन होती है वो कौन सी होती है। समुद्र के किनारे अगर आपका घर है तो कौन सा एक्सपोजर कंडीशन होगा बताइएगा। कहीं पर ऐसा है कि आज बहुत तेज बारिश हुई है, शाम में धूप निकल आएगी, अगर ये वाली कंडीशन है तो कौन सा एक्सपोजर कंडीशन में जाएगा। इसके बाद क्या था आपका, यहाँ पर एक ये भी अभी तक आप नहीं पढ़े होंगे, आज फर्स्ट टाइम पढ़े होंगे। सीमेंट को भी डिवाइड कर दिया गया type one, type two, type three, type four, type five. Type one में क्या होगा, नॉर्मल पोर्टलैंड सीमेंट, याद रखिएगा आज फर्स्ट टाइम आप पढ़ रहे होंगे। टाइप वन क्या होगा, नॉर्मल पोर्टलैंड सीमेंट, जो आपकी पोर्टलैंड सीमेंट है। टाइप सेकंड क्या है, is used for the structure in water soil containing moderate amount of sulphate और when heat built in concern.
और टाइप, टाइप फर्स्ट आपको याद हो गया होगा। टाइप थर्ड में क्या है, हाई अर्ली स्ट्रेंथ। क्या, high early strength used when high strength is desire at very early, जैसे कि रिपेयरिंग करना, डैम डैम नहीं, ओवरब्रिज बनाना है, इस वजह से कौन सा होगा, टाइप थर्ड होगा। टाइप फोर्थ की अगर बात किया जाए, low heat Portland cement. Type fourth की क्या होगा, low heat Portland cement. Okay, ये तो बाकी आपको पता है सब कुछ। टाइप फाइव में कौन सा आएगा, टाइप फाइव में क्या आएगा, टाइप फाइव में सल्फेट रेजिस्टेंस पोर्टलैंड सीमेंट आएगा, used where water और सॉइल is high in alkali. अब आपके एग्जाम में अगर ये बोल दिया जाए कि low heat Portland cement are belong to which type of category in cement की, type one, type two, type three, type four, type five. आपसे बोल दिया जाए कि अभी तो आया था ये वाला, अभी तो आपका ये वाला आया था एग्जाम में क्वेश्चन कि नॉर्मल पोर्टलैंड सीमेंट कौन से टाइप में बिलोंग करती है, टाइप वन में, टाइप टू में, टाइप थ्री में, इस तरीके के। तो मेरे भाई आपने देखा यहाँ पर मैंने आपको क्या क्या बताया कि अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा लो हीट पोर्टलैंड सीमेंट का आईएस कोड बता दीजिएगा, पहले पढ़ा चुका हूँ। लो हीट पोर्टलैंड सीमेंट में इसमें किसका परसेंटेज इंक्रीज कर दिया जाता है, किसका परसेंटेज बढ़ा दिया जाता है, सात दिन बाद कितनी हीट रहनी चाहिए, अट्ठाईस दिन बाद कितनी हीट रहनी चाहिए, ये दोनों का, ये चारों क्वेश्चन का कमेंट सेक्शन में आपको जवाब देना है। अगला क्या है यहाँ पर, high early strength. High early strength के लिए बोगी कंपाउंड में किसका परसेंटेज बढ़ा सकते हैं, बोगी कंपाउंड में किसका परसेंटेज बढ़ा देंगे हाई अर्ली स्ट्रेंथ के लिए, सल्फेट रेजिस्टेंस पोर्टलैंड सीमेंट। तो आप इसको एल्कली के लिए होगा, इसका आईएस कोड आप बता दीजिएगा। Okay, low heat Portland cement का आप वीडियो को रोक रोक कर आप इनके आंसर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। लो हीट पोर्टलैंड सीमेंट का आईएस कोड आपने बता दिया, परसेंटेज आपने बता दिया, एक्सपेंशन कितना होगा, फाइननेस कितना होगा, इन जितने भी आप यहाँ सीमेंट देख रहे हैं सबका फाइननेस बताएंगे, एक्सपेंशन बताएंगे, ये सारा कुछ आप बताएंगे। ओके, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, आज के लिए इतना ही रखते हैं, ये तो हो चुका। आज के लिए क्या क्या पढ़ाया हूँ एक बार फिर से बता देता हूँ। एक्सपोजर कंडीशन में मिनिमम सीमेंट कंटेंट कितना होगा, maximum free water cement ratio कितना होगा, मिनिमम ग्रेड कितना होगा। सेम चीज़ मैंने रेनफोर्समेंट के लिए पढ़ा बता दिया है। और यहाँ से आप ये देख सकते हैं कि इस पोर्शन से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता। फिर type one, type two, type three, type four, type five type की सीमेंट के बारे में बता चुका हूँ। इनसे जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो क्वेश्चन के जवाब आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा। आपको सेशन कैसा लगा? आई होप बहुत अच्छा लगा होगा, बहुत कुछ यहाँ से चीज़ें आप सीख रहे होंगे जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो चलो इसी के साथ अलविदा चाहता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग ऐसे ही प्यार बनाए रखिए और जाते जाते सेशन को एक बार लाइक ज़रूर करते जाइएगा और अपना वैल्यूएबल कमेंट भी ड्रॉप करके जाइएगा, जिससे मुझे थोड़ा सा खुशी मिले। चलो मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट सेशन में। Okay, bye bye, love you and thank you, और थैंक यू फॉर वॉचिंग यार मेरे दोस्त।